Hi and hello this Ritesh welcome back on RKM Pathshala इस वीडियो में मैं आपको ये सिखाऊँगा कि Common कैसे लेते हैं, ठीक है? Algebra का टॉपिक होगा ये, और Common लेना आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कोई भी क्वेश्चन जब हम लोग सॉल्व करते हैं, अगर हम लोग Common नहीं ले पाते हैं तो उसको काट भी नहीं सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन में यूज़ होता है ये, ठीक है? और ये क्लास एट का बुक से आर डी शर्मा के बुक से ये सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है? तो चलिए देखते हैं कैसे Common लेते हैं। और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए। ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है थ्री एक्स माइनस नाइन इससे Common लेना है, यानी कि फैक्टराइज करना है इसको, ठीक है? तो कैसे करेंगे? देखिए, इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू एक्स, इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, ठीक है? एकदम बेसिक से सीखेंगे आराम आराम से। अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है? अगर आपका बेसिक अच्छा है, क्लियर है ये सब, तो ये वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ भी थ्री है और यहाँ भी थ्री है, तो एक थ्री को हम बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे क्या बचा, ये बचा एक्स, और यहाँ पे क्या बच गया, ये बचा थ्री, तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है? यहाँ पे दो टर्म है ना, तो यहाँ पे इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे जिससे आपको आसानी से समझ में आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे फाइव एक्स है, इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू एक्स, इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू फाइव। हम लोग प्राइम नंबर में इसको डिवाइड कर लेंगे इस तरह से प्राइम नंबर में, ठीक है। उसके बाद क्या है, एक्स को क्या लिख सकते हैं, दो बार एक्स लिख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी आपको फाइव है और यहाँ भी फाइव है, तो एक फाइव आपको Common आ गया। यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक एक्स है, तो ये एक्स Common आ गया, ठीक है। तो यहाँ क्या बचा, यहाँ पे बचा आपको वन, यहाँ क्या बचा, यहाँ बचा थ्री और यहाँ पे बचा ये एक्स, तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। बहुत आसान है, बस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है, फिर क्वेश्चन है twenty A twelve B two, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, इसको ए तो ट्वेल्व बार हम लोग ऐसे ऐसे लिखते नहीं चले जाएँगे, ये तो बस दो बार मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया था। अब कीजिए ट्वेंटी है, ये फिफ्टीन है, ट्वेंटी को क्या लिख सकते हैं हम लोग, फाइव इंटू फोर, इसको लिख सकते हैं फाइव इंटू थ्री, यानी कि दोनों में फाइव है, तो ये फाइव Common आ गया यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ए ट्वेल्व टाइम्स है, यहाँ पे ए एट टाइम्स है, तो इसमें भी ए एट टाइम्स तो होगा ही होगा, तो ए लिख लेते हैं हम लोग आठ बार। अब यहाँ पे बी का पावर स्क्वायर है, अब बी पे पावर फोर है, तो बी पे पावर स्क्वायर ले लेंगे। यहाँ पे क्या बचा फोर, यहाँ पे ए एट निकल गया तो ए बचा, ए पे पावर फोर बचा, ठीक है, क्योंकि हम लोग को पता है अगर ए पे पावर फोर हो, ए पे पावर ट्वेल्व हो, ठीक है, तो ये दोनों अगर बेस सेम है तो ये पावर क्या होता है, प्लस हो जाता है, फोर प्लस ट्वेल्व बराबर क्या हो जाएगा, ए पे पावर सिक्सटीन, ठीक है। तो वहीं पर यहाँ भी इस तरह से करेंगे, ये दोनों अगर जुट जाएगा तो ट्वेल्व आ जाएगा। अब यहाँ पे जब फाइव निकल गया बचा थ्री, ए तो पूरा निकल गया, बी स्क्वायर निकला तो बचा बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा आंसर। चलिए और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं।
ये वीडियो देखने के बाद आपको कभी भी डाउट नहीं होगा Common लेने में, आप आराम से ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे 72 है, यहाँ पे 96 है, तो दोनों में क्या आपको Common आ रहा है, यानी कि एच सी एफ कौन क्या निकल रहा है। तो अब अगर यहाँ से देखिए 12 Common ले लेते हैं, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, 12 Common ले लेते हैं। यहाँ पे x पे पावर सिक्स है, x पे पावर सेवन है, तो x पे पावर सिक्स Common आ जाएगा। यहाँ y पे पावर सेवन है, y पे पावर सिक्स है, तो y पे पावर सिक्स Common आ जाएगा। या ट्वेल्व Common लिया तो बच गया सिक्स, क्योंकि ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू होता है, ठीक है, बारह छक बहत्तर। यहाँ x पूरा आ गया, यहाँ बचा एक y, यहाँ पे एट आ जाएगा आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर, एक्स सेवन निकला तो एक एक्स बच गया। अब यहाँ आप Common ले सकते हैं टू, ठीक है, तो twelve x six y six, एक टू और फिर से Common ले लीजिए, तो वहाँ पर जाएगा three y minus four x. ये आपको अगर समझ नहीं आ रहा तो इसका मतलब यहाँ पे हम ट्वेंटी फोर Common ले सकते थे, ठीक है, तो twenty four x six y six, ये हो गया three y minus four x, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर यानी कि सेवेंटी टू और नाइन्टी सिक्स का एच सी एफ क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। देखिए इसमें दिया हुआ है ट्वेंटी एक्स पे power cube, forty x square, eighty x, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अब ट्वेंटी हम Common ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी से सब डिवाइड हो जाएगा और ट्वेंटी फोर्टी और एट्टी का एच सी एफ कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। तो बीस Common ले लिए, यहाँ पे एक्स क्यूब है, एक्स स्क्वायर है, एक एक्स है, तो एक एक्स Common लेंगे, क्योंकि तीनों में, तीनों टर्म में जो होगा वही चीज़ हम लोग Common लेंगे, ठीक है। तो यहाँ हो गया एक्स स्क्वायर, यहाँ पे बच गया आपको टू एक्स, यहाँ पे बच गया आपको क्या, सिर्फ फोर बचेगा क्योंकि एक्स तो निकल गया था, तो ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। देखिए टू पे two x cube y square minus four x square y cube, तो टू फोर और एट का एच सी एफ टू होगा, तो टू तो Common आ जाएगा यहाँ से। एक्स का मिनिमम पावर देखना है, तो यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर, सॉरी एक्स का मिनिमम पावर यहाँ पे वन है, तो यहाँ पे एक ही एक्स Common आएगा, और वाई का मिनिमम पावर क्या है, वाई स्क्वायर है, तो वाई स्क्वायर Common आएगा। अब देखिए यहाँ क्या बचा, तो यहाँ बच गया एक्स स्क्वायर, यहाँ बच गया आपको माइनस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ बचा टू एक्स वाई बच गया, प्लस यहाँ बच गया फोर एक्स आ गया बाहर, वाई स्क्वायर यहाँ हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा आंसर। क्लियर है? कोई डाउट होगा आप आराम से कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए यहाँ दस है, यहाँ पंद्रह है, यहाँ बीस है, तो दस पंद्रह और बीस का एच सी एफ क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है, तो पाँच Common आ जाएगा। अब देखिए m का मिनिमम पावर कहाँ है, तो मिनिमम पावर यहाँ पे स्क्वायर है तो ये आ जाएगा। अब n का मिनिमम पावर क्या है, तो वन है, तो ये आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या बचा, तो यहाँ बचा आपको टू, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, एक m बच गया और एक n बच गया, प्लस यहाँ पे बचा थ्री, यहाँ बचा एम स्क्वायर और एक एन तो बाहर निकल गया, माइनस ठीक है? यह माइनस हो जाएगा, यह बचा फोर एम स्क्वायर निकल गया एन स्क्वायर हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है? तो Common ऐसे लेते हैं। आपको क्लियर हो गया होगा इस कोई डाउट नहीं होगा ये वीडियो देखने के बाद। अब देखिए यहाँ पे twenty eight fourteen twenty one तो ट्वेंटी एट फोर्टीन और ट्वेंटी वन का एच क्या हो जाएगा? तो आपको देख रहे हैं यहाँ पे सेवन आराम से एच निकल रहा है तो ये सेवन Common ले लिए। ए का मिनिमम पावर क्या है? ए स्क्वायर है, यहाँ भी है, यहाँ भी है तो ए स्क्वायर ले लिए। अब देखिए यहाँ बी तो दिया हुआ है, लेकिन बी इस दोनों टर्म में नहीं है तो बी Common नहीं आएगा, ठीक है? अब कुछ Common नहीं आएगा। तो यहाँ क्या बच गया? फोर प्लस यहाँ बचा टू, सेवन टू या फोर्टीन, ए स्क्वायर आ गया, बी स्क्वायर बचा, यहाँ बचा थ्री ए स्क्वायर, ठीक है? तो ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है? तो चलिए देखिए, एक दो क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्या Common ले सकते हैं जो तीनों में हो। देखिए यहाँ ए स्क्वायर, ए का मिनिमम पावर क्या है? ए है, तो ए तो आ जाएगा Common. और बी का मिनिमम पावर क्या है? बी है, तो बी आ जाएगा। बी तीनों टर्म में है, तो ए बी Common आएगा। यहाँ बचेगा ए पे पावर क्यू, यहाँ बचेगा थ्री ए बी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचेगा आपको? बचेगा सिक्स, ए तो बाहर आ गया, बी भी बाहर आ गया, तो बचेगा बी स्क्वायर। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है गाइस। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ फोर है, तो Common तो नहीं आएगा। यहाँ पे एल स्क्वायर है, यहाँ पे एल है, यहाँ भी एल है, तो एल आ जाएगा Common. यहाँ एम है, यहाँ एम स्क्वायर है, यहाँ एम है, तो एम Common आ जाएगा। यहाँ पे एन है, एन है, एन स्क्वायर है, तो एन Common आ जाएगा। मिनिमम पावर को Common लेना है जो तीनों में हो। तो यहाँ पे क्या बच गया? टू एल, ठीक है, एम एन तो बाहर आ गया, यहाँ बचा माइनस थ्री, एल आ गया, एन आ गया, तो बचा एम प्लस फोर यहाँ पे आ जाएगा, और एल एम एन आ जाएगा, तो यहाँ एन हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है गाइस। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। आज के बाद से कोई डाउट नहीं होगा। वीडियो देखने के बाद आपको Common लेने में आराम से आप Common ले सकते हैं, बहुत ही आसान है। अब देखिए देखिए तीनों टर्म में क्या है, तो एक्स एक्स है, वाई है, लेकिन अब मिनिमम पावर क्या है, तो एक्स का यहाँ पे दिख रहा है एक्स स्क्वायर दिया आ गया, और वाई का यहाँ दिख रहा है वाई स्क्वायर दिया आ गया। तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ एक्स स्क्वायर बचा, यहाँ पे क्या बचा, यहाँ वाई स्क्वायर बचा, यहाँ क्या बचा, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बचा। तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए नाइन एक्स स्क्वायर वाई, ये थ्री ए एक्स वाई, तो नाइन को लिख सकते हैं three into three, three into three, x को क्या लिख सकते हैं x into x into y, plus इसको क्या लिख सकते हैं three into a into x into y, ठीक है। तो यहाँ पे तीन है, यहाँ भी तीन है, थ्री Common आ गया, ठीक है। और यहाँ एक्स, यहाँ एक्स है, ये Common आ गया। उसके बाद यहाँ वाई है, यहाँ वाई है, तो ये Common आ गया। यहाँ क्या बचा, यहाँ बचा आपको थ्री एक्स, यहाँ बचा आपको ए बचा, थ्री एक्स वाई निकल गया, ए बचा, तो आपका आंसर हो जाएगा थ्री एक्स, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कोई डाउट होता है तो प्लीज आप कमेंट करके बताइए, आपको Common लेने में कोई डाउट नहीं होगा। जब भी Algebra या सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो ये Common लेना पड़ता है, तो वहां पे डाउट नहीं होगा, ठीक है। और भी वीडियो ऐसा चाहिए आपको बेसिक एकदम, तो आप कमेंट करके बताइएगा, और चैनल को Subscribe कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video.